हाई वेट्स परकम तूप यूटूब चैनल चिखनी बटवाल बायोजिक टूविल्स आज इस वीडियो में पढ़ने वार हैं आउट बीडिंग डिवाइसेज। चलिए स्टार्ट करते हैं देखिए अगर हम जादातर फ्लावरिंग प्लांट्स की बात करें तो फ्लावरिंग प्लांट्स में हमें हर्माप्रोडाइट फ्लांट्स देखने को मिलते हैं जादातर फ्लावरिंग प्लांट्स में हर्मा प्रोडाइट फ्लार देखने को मिलते हैं अब हर्मा प्रोडाइट फ्लार क्या होते हैं जिसमें आपका मेल रिप्रोड़क्टिव और और फीमेल रिप्रोड़क्टिव और एक साथ एक ही फ्लार में होता है अब आपको बता है जो female reproductive organ है उसे हम पिस्टिल कहते हैं and male reproductive organ जो है उसे हम क्या कहते हैं stem यह आपका stigma है, style है, ovary है, filament and enter है अब सफस्करों, enter से pollen अगर continuously stigma पर जा रहे हैं यानि pollination की process हो रही है और यह continuous होती ही जा रही है generation by generation तो plant में continuous self-pollination के कारण यह enter से stigma में, D की flower में है, तो enter से stigma में polliner transfer हो रहा है तो self-pollination हो रहा है, autogamy हो रही है और अगर लगाता self-pollination होता है तो plant में in-breeding depression हमें देखने को मिलता है continuous self-pollination की कारण in-breeding depression प्लांट में देखने को मिलता है in-breeding depression के कारण क्या-क्या complication आती है एक तो जो plant की growth है हम कहें, यह plant जो survive करता है उसका एक life पैना वो survive नहीं कर पाता है environmental condition नहीं कर पाता है और साथी साथ, variations हमें कम देखने को मिलती है आपको पता है, variation नहीं होगी तो evolution की process भी slow down हो जाएगी क्योंकि एक ही plant के pollen यहां आपके बैठ रहे है so variations होगी नहीं, genetic material सेम है एक प्लांट से आ रहा है अगर different plants से आता है अगर variation देखने को मिलती है so variation देखने को नहीं मिल रही है तो evolution की process भी slow down होगी so plant को अपनी कर पाता है इस करणवर्ष आपकी environmental conditions के साथ so in breeding depression को simply अगर मैं समझाने की कोशिश करूँ तो यहां पर plant की breed खराब जाती है आगे बढ़ते हैं अब self pollination ना हो self pollination ना हो और ज्यादा से ज्यादा cross pollination हो तो plant ने उसके एक कुछ devices plant की body में देखने को मिलते हैं जिनने हम out breeding devices करते हैं यानि यह वो devices है जो self pollination को कम करते हैं और cross pollination के chances को बढ़ाते हैं अब एक्ट करके इन devices को discuss कर देते हैं पहला जो device की बात करें pollen release और stigma receptivity that means इन में कोई तालवेर ना होगर सब्सक्रोब यह हमारा enter है अब यहाँ पर pollen जो है यानि कि enter mature हो गया है और enter ने pollen release कर दिये pollen तो release कर दिये लेकिन उस वक्त आपका जो stigma है या पिस्टिल है वो mature नहीं है और वो जब mature नहीं है तो वो से effect करे गई जैनिकि इन दोनों में कोई तालवे नहीं है एक साथ अपका enter भी और stigma भी दोनों एक साथ mature होने जरूरी हैं तभी जाके pollination होगा एक पहले mature हो रहा है एक बाद में हो रहा है या यह पहले mature हो जाए या यह बाद में जाए तो अभी मामला गड़ बड़ जाता है तो इन दोनों के बीच में तालवे नहीं रहता है तो प्लान ने खुद से डेवलप किया होगा है कि पॉलन रिलीज वह लेकिन जो stigma है उसको रिसीव ही नहीं किया उसने reject कर गया पॉलन आया stigma के उपर और stigma ने उसको वहला होगी है जाफ उसने आके बैठके germinate होने ही नहीं दिया तो इनके बीच में किसी भी प्रकार की synchrony देखने को नहीं मिरी तो पहला device तो यह हो गया next different position किसकी आपके anchor की और आपकी stigma ती यहां कहले फीमेल reproductive part और male reproductive part इसमें हमें थोड़ा सा अंतर देखने को बिलता हैं की position में कि आपका male reproductive part यह जो anchor है उसकी position यहां है और आपका जो female reproductive part यह आपके stigma है यह इसकी position यहां है enter की position यहां है और position अलगल होने के कारण different होने के कारण जो foreign है वो easily यहां तक नहीं पहुँच पाता है अब वो चाय किसी भी agent की help ले वो यहां तक नहीं पहुच पा रहा है क्योंकि इनकी position जो प्लार में है वो different है सामने सामने नहीं है सो एक device यह भी हो गया पिससे क्या होगा autogamy यह cell pollination की charges कम हो जाएंगा हो गई ही नहीं तीसरा देखते हैं तीसरा वर है self incompatibility अब self incompatibility एक genetic mechanism है यह एक genetic mechanism है अब self incompatibility होती क्या है आपका जो stigma है जिसने pollen को receive करना है वो अपने ही pollen को receive नहीं करता है तो ऐसी condition को self incompatibility कहते है यह अपने ही pollen को नहीं accept करेगा दूसरा आ जाए pollen उसको accept कर लेगा लिए अपने को भी accept नहीं करता और जब अपने pollen को accept नहीं करेगा तो यहाँ पे autogamy तो होगी नहीं autogamy नहीं होगी यह out breeding devices कर क्या रहे है यह autogamy को prevent कर रहे है आपका जो cross pollination है उसको promote कर रहे है तो autogamy नहीं होगी सो यह एक genetic mechanism है आपका क्या self in compatibility अब आपका suppose करो pollen आ भी गया यह आपका pollen यहाँ से आ गया लोपे अब pollen पहुंस तो गया लेकिन यह cell incompatible है तो यह pollen को germinate होने ही नहीं देगा germination नहीं होगा pollen का pollen का germination भी नहीं होगा और pollen tube की formation भी नहीं होगी pollen tube की formation भी देखने को नहीं मिलेगी तो ऐसे devices self in compatibility devices कह सकते हैं इसको नेक्स अब चलिए चौथे आउट ब्रेडिंग डिवाइस के बात कर लेते हैं चौथा जो आउट ब्रेडिंग डिवाइस है वो है production of unisexual flowers जब हम unisexual flowers के बात करते हैं तो हम ऐसे flowers के बात करेगी जो आपका male flower अब यह अब आरहा है वो अलग plant में है और आपका female plant वो अलग plant में है अब देकर दो condition DV हमारी NCRD में है caster और mage के case में caster और mage के case में हमें monosex या bisexual condition देखने को मिलती है अब monosex या bisexual condition क्या होती है that means आपका female plant यह हमने पूरा flower भी बनाया स्रिफ मैंने female reproductive part बनाया तो यह आपका female flower है और यह आपका male flower यह दोनो एक ही plant में present है तो दोनो नेखी plant में present है यहाँ पे autogamics होती है वो तो क्या हो जाएगी autogamics को तो prevent कर जाएगी autogamics को तो prevent कर जाएगी तो female flower अलग है and male flower अलग है तो autogamics तो नहीं हो पाईगी एक गंद close को नहीं है autogamics तो नहीं हो पाईगी next एक example दिया हुआ है papaya का papaya dioceus है यह हम कहले unisexual dioceus यह unisexual जब हम कहते है that means आपका जो male है वो अलग plant पे है male flower अलग plant पे है और आपका जो female flower है वो अलग plant पे है अब जब male अलग है female अलग है तो autogamics का chance वैसे ही खतम हो जाएगा so autogamics भी नहीं होगी and gytono gabi भी नहीं होगी तो यह चार important devices है या कह लीजिए out bleeding devices है जो autogamics को prevent करते हैं and cross pollination को promote करते हैं तो hope friends आपको यह topic समझना है होगा मिलते हैं next video में एक नए topic के साथ तब तक के लिए bye bye roughly तर्वाब रम तर्वाब याओ